जहिन साथियों अभे हम लोग पस्ते हैं एक जाम टोर चैनल पर कदाचार में सनलिप्त पाए गए ब्रिक्षक की जाएगी नौकरी यानि कि जो भी ब्रिक्षक होंगे यदि कदाचार में सनलिप्त पाए जाएंगे तो उनकी नौकरी चली जाएगी ये पहले दिया जाता है लगतार ताकि देख ले कि हां बी एससी कितना कड़ा तरीका से कितना सही तरीका से कितना अपना आपको पाकसास दिखाने का प्रयास करती है अच्छी बात है अच्छा तरीका से हो इस्चे बहतरीन क्या होगा प्रिक्षा के लिए सकत कदम उठाये हैं कदाचार में अगर सरकारी शेवक बिक्षक या अधिकारी लिफ्ट पाए गए तो उनकी नौकरी चली जाएगी कदाचार करते पकड़े जाने पर अभ्यर्थी को 5 साल के लिए परिक्षा से प्रतिबंधित कर दिया जाएगा दंडात्मक करवाई भी होगी पीटी पांच मार्च को है यानि की जो एक्जाम कैंसिल हुआ था फर्स्ट पाली का उसका एकजाम पांच मार्च का है दो पाली के अभी भी अभ्यरती लगतार अपना वेट कर रहे हैं लगतार अपना जिस तरीका से उनका हो रहा है वो मेहनत कर रहे हैं ताकि उनका भी केंसिल हो चाहिए आयोक के सचीव शुनिल कुमार ने बताया कि शुबह नौव बजे से 11 बजे तक केंद्र पर परवेश मिलेगी परिक्षा बारह वैसे सवादो बजे तक होगी तेई से दिसंबर दोच्जार बाइस को पहली पाली की परिक्षा का पेपर लीग होने के बाद इसे रद कर दिया नौव बजे से 11 बजे तक ही आपका इंट्री मिलेगा जिस तरीका से एक्जाम लिया गया ठीक उसी तरीका से एक्जाम है इसलिए आपको बारह वैसे एक्जाम चालो होगा दो बजे तक इस बात को ध्यान में देंगे और एक बात आप से बता दे थोड़ा सा आप अपने अगल वगल वैसे अभ्यरती लोग को देखेंगे जो मोबाइल ले कर जाते हैं क्या करते हैं उन पर आपको भी नजर देना होगा ताकि आपका भी जिम्मारी बनता है कि कोई ऐसा चात्र हो जो इस तरीका से काम करते हैं तो उन पर भी देखेंगे और अच्छा तरीका से ए अब जो समय है इसमें केवल रिभाइज करें नया पढ़ने का काम ना करें जय हिंद जय भारत जय इवा